दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि उम्र बढ़ने के साथ साथ लोगों के शरीर में केल्शिम की कमी होने लगती है जिसकी वज़ा से उनकी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं लेकिन मौजुदा वक्त में सिर्फ बोजोर्ग ही नहीं बलके बच्चे और युवा भी हड्डियों के कमजोर होने की समस्य का सामना कर रहे हैं लोग सोचते हैं कि कमी की वज़ा से उनकी हड्डियां कमजोर होती हैं लेकिन सिर्फ ऐसा नहीं है खराब डाइट के कारण भी लोगों की कम उम्र में हड्डियां कमजोर होने लगती हैं इस बात से तो सभी लोग वाकिफ होंगे कि कि मजबूत हड्डियां मजबूत शरीर की निशानी होती है अगर हड्डियां कमजूर होंगी तो शरीर के अपंग होने का खत्रा भी बढ़ जाता है इसलिए जरूरी है कि अपनी डाइट को सही रखना ताकि बढ़ती उम्र में भी हड्डियां मजबूत रहें अगर आप भी की हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करता है अगर आप केल्शियम की कमी की समस्या से जूज रहे हैं तो नियमित रूप से रागी के आठे से बनी रोटियां या फिर पराठे का सेवन करें ऐसा करने से आपके श्रीर में केल्शियम की कमी जल्द ही दूर होगी और हड्डि को बहुत कारगर माना गया है आपको बता दे कि 100 गरम सहजन में 5 गिलास दूद के बराबर केल्शियम होता है इसलिए अगर आपकी हड्डियों से कट-कट की आवाज आती है तो इसे दूर करने के लिए आप सहजन की पत्ति और इसके फल का सेवन जरूर करें फल का मतलब ड चार दिन मशुरूम जरूर खाएं क्यूंकि ऐसा करने से आपके श्रीर में जरूरी पोशक्तत्तों की आप उर्ती होगे और आपकी हड्डियां मजबूत रहेगे अगर आपको मांस खाना पसंद नहीं है लेकिन आप चाहते हैं कि आपके श्रीर में केल्शियम की कमी नहीं हैं ऐसा माना जाता है कि सुबह के समय संद्रे का रस यानि औरेंज जूस पीने से आपके श्रीर में जरूरी पोशक्तत्तों की आप उर्ती होती है संद्रे का रस श्रीर के सभी कम्यों को पूरी करने के साथ साथ आपको फिट रखने में हल्प करता है हरी बिंस खाये हरी ब लूप में एंटी ऑक्सिदेंट भी होते हैं जो आपको हिरदय रोगों कैंसर और डायबेडी से बचाने में हेल्प करते हैं आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी फादे मन लगी होगी वीडियो इच्छे लगी होता अपने दोस्तों आप परिवार के करते हैं आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो